तो आज का दिन था हमारे लिए लास्ट एट araku valley. तो araku valley से हम पहुंच जा रहे हैं koraput के ओर। सो koraput का रास्ता आप देख सकते हैं, मतलब उड़ीसा आते ही आपको आपका ट्रांसपोर्टेशन बहुत ही अच्छा मिलेगा as compare to other states, ऐसा मुझे लगा। तो, अ, अगर आप भी टूर करेंगे तो आपको भी पता चल जाएगा कि यहाँ का ट्रांसपोर्ट, अ, रोडवेज़ जो हैं, जो भी हो, आप रेलवेज़ की बात भी करें तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे बाकी स्टेट्स से। सो, हम पहुँच जाते हैं क्रॉस करके बॉर्डर अपने उड़ीसा की ओर, और काफ़ी ये तीन दिन बहुत ही अच्छे से हमारा गुज़रा। बहुत ही ज़्यादा हमने, अ, वहाँ के लोकल्स फूड ट्राई किए एंड, अ, जो कि bamboo chicken one of the best था, कॉफ़ी ट्राई किया। और छोटी सी जगह है तो ज़्यादा तो क्वेश्चंस मिलेंगे है नहीं, तो ऑब्वियसली जो भी था हमने ट्राई किया। आप अभी ठंड का टाइम है, यहाँ से आप घूम के आइए, काफ़ी ज़्यादा फ्रेंडली है, काफ़ी ज़्यादा फैमिली वैकेशन ट्रिप है, आपको यहाँ पे बहुत मज़ा आने वाला है। आप कैंपिंग कर सकते हैं, वो भी बहुत अफोर्डेबल प्राइसेस में, जो कि स्टार्टिंग आपका हो जाता है फिफ्टीन हंड्रेड। टेंट के ऊपर टेंट डिपेंड करता है कि आपका कौन सा टेंट, आप किस टाइप का टेंट लेना चाहते हैं, क्या-क्या प्रेफर करना चाहते हैं, uh, with a lot of food, uh, availability और जो भी उनका रहता है बॉनफायर वगैरह सब आपको मिलने वाला है इंक्लूडिंग ऑफ। तो ये लास्ट डे ऑफ कोरा था एंड koraput से हमारा ट्रेन था, तो यहाँ पे हम रुक जाते हैं क्योंकि फिर से मुझे मिल गया डिफ बहुत सारे येलो ये वाले से फ्लावर्स, और बस रुकने का नाम नहीं ले रही थी मैं क्योंकि मुझे यहाँ पे फिर से फ़ोटो उठवाना था। चलो लास्ट टाइम उठा ही लेते हैं बोल के मैं पहुँच जाती हूँ नीचे।
ଭଲ ଦିଶୁଛି?
हम्म, ଫୁଲ ତ ଭଲ ହିଁ ଦିଶବା।
ହଁ, ପଟିଏ ଦେଖିବି।
ହଏ।
ଏ କାଣା ଗୋ?
लुक, ये सब बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। यही सब जितनी छोटी-छोटी चीज़ें हैं ना, आपकी मेमोरी आपको हमेशा याद रहेंगी, तो बहुत ही अच्छा लगता है गाइस। तो आप भी ट्राई कीजिए ये सब, मेरे तरह घूमना, या सबके लिए सब इजी नहीं होता।
ତମେ ତ ଦେଖ ଭୁଲସ। ହେଡ଼ା ମାଛ ଧରିବା ପୋଖରୀ
आई I mean mean, वैसे मैं सच बताऊं तो मेरा जो भी होता है सब बजट फ्रेंडली होता है काफ़ी ज़्यादा। आप बिलीव नहीं करोगे, ये थ्री डेज़ का trip only eight to ten thousand में ही हुआ है मेरा।
और लास्ट डे तो मैं <laughs> koraput की तरफ से मैंने ट्रेन बुकिंग भी नहीं की थी, हमने जनरल पे हम चले गए। तो जो छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं ना, उन्हें हम याद करके कम मिनिमाइज़ कर सकते हैं। हर चीज़ों को हम ज़रूरी नहीं है कि उसे बढ़ा चढ़ा कर जो हो सकता है उसे ज़रूरी नहीं है कि हम बढ़ा चढ़ा कर पैसा दे के हर चीज़ करें। तो अपने हिसाब से अपने तरीके से मिनिमलाइज़ कर लेंगे। एंड या मेरे कुछ एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर नहीं थे, मैंने कुछ ज़्यादा शॉपिंग नहीं की यहाँ से, कुछ सोवेनियर्स नहीं लिया। जो मुझे चाहिए था, जो खाना ट्राई करना चाहिए था, जितना घूमना चाहिए था, मैंने वो सब किया। बस वही तो है। और ढेर सारे फ़ोटोज़, ढेर सारे वीडियोस, और क्या चाहिए होगा आपको। तो यहाँ पे एक माछाकुंड डैम है, उसकी तरफ मैं नहीं गई, तो उसी का ये छोटा सा पार्ट है। एंड ये जो देख रहे हैं पानी ही उसी का, उसी की तरफ से आ रहा है। बस यहाँ हम घुस गए थे। फिर हम निकल चले dudumawaterfall की और पिछले वीडियो में आपने जो देखा था वो raniduduma था और ये है dudumawaterfall। काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन वाटरफॉल है, बहुत ऊपर से आ रहा है पानी।
କିଛି ନି ଖାଉ।
तो, अ, पिछले साल, आई मीन दो साल पहले जब मैं गई थी, यहीं मैं आई थी और यहाँ पे मैंने एक होटल पे खाना भी ट्राई किया था। सो ये अब मैं पहुँच जाती हूँ। ये है पार्किंग एरिया और टेन रुपीज़ पर पर्सन था।
ସେ ଦହି ପାଣି ନି ବିକବାର ମତେ ଭଲ ଲାଗ୍ସି ୟାର।
ମିଲସି ମିଲସି ହେନ ମିଲସି।
ମିଲସି ନା?
ହଁ।
ओके, पार्किंग करके मैं निकल चलती हूँ नीचे की ओर, क्योंकि इसका दो रूट है, मुझे नहीं पता था यहाँ नीचे से भी लोग जाते हैं बोल के, क्योंकि मैं पिछली बार नहीं जानती थी यहाँ से होके जाते हैं। तो यहाँ से मैं नीचे की ओर जा रही हूँ, तो यहाँ से मुझे जो व्यू है वो देखने को मिलेगा।
ବୁଢ଼ାଟେ ବି ବସିଦେଲା ଦେଖ।
ହେଁ?
ଭିଡ଼ ଭାଗବାର ଲାଗି କେନ୍ତା କରୁଛନ୍ ଦେଖ ତ, ଇନୁ ବୁଢ଼ାଟେ ବି ବସିଦେଲାନ।
ଦେଖ ନ। ଲୋକ ଦେଖୁନ୍ ସାର୍ ବସବେ।
सो, ये वन साइड ऑफ रानी, सॉरी, ये one side of dudumawaterfall है और देख सकते हैं कितना ऊपर से नीचे पानी गिर रहा है। मैं वहाँ बीच तक नहीं गई क्योंकि बहुत ज़्यादा खाई है और एंड, uh, आई डोंट लाइक, मुझे ऊपर से देखना थोड़ा अच्छा नहीं लगता, आई मीन डर सा लगता है।
Hey guys, end to total araku valley
तो आप वहाँ जाके फ़ोटोज़ ले सकते हैं, सब जा रहे हैं नीचे, आप देख सकते हैं।
ଜାଗାଟା ମୋର
बस वीडियो में वही बोल रही थी।
ଆଉ ଏଇଟା ଆମର ଆଖରି ଡେଷ୍ଟିନେସନ ଏ ତାର ବାଦ
तो बस चल के तो आ जाते हैं, फिर ऊपर चढ़ने में मुझे हेक्टिक लगता है, यही चीज़ मुझे अच्छा नहीं लगता है वाटरफॉल लोगों का। लेकिन जो भी हो, आना आपके लिए बहुत ही बेहतरीन रहेगा।
ହେବା କି ଜାନେ ପ୍ଲାନ୍ ତ ଅଛେ ବଟ୍ ୱିଲ୍ ସି। କେତେ ଲୋକ ହେଇଗଲେନ ଏବେ ଦୁଇ ଜଣ ବସିଲାନ କେତେ କେତେ ହେଇଯାଉଛନ୍।
ହଁ, ବାକି ଭଲ୍ ଜାଗା
ओके, फिर सीढ़ियों से चढ़कर फिर मुझे जाना है।
ନି ଆସବା ଇନ ହେନ୍ତା ବାକି ହେତେ ଲୋକ ନି
तो जो मेन पार्ट है, मेन गेट है dudumawaterfall का, वहाँ से होके आप हर तरफ का व्यू देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे चार, तीन या शायद चार वाटरफॉल्स है जो कि चारों तरफ से गिर रहे होते हैं एंड नीचे तो पूरा भाई खाई की तरफ है।
କରିଦେବେ।
तो ये हम निकल चलते हैं देखने के लिए। देख सकते हैं राइट साइड में वो फॉल्स दिखाई दे रहा है एंड ये है, मैं अंदर का नहीं दिखाई क्योंकि पिछले वीडियो में आप देख चुके होंगे। I don't know आपने देखा होगा या नहीं, पर मैंने सच में यहाँ का वीडियो बनाना भूल गई क्योंकि काफ़ी ज़्यादा टायर्ड हो गई थी मैं। और यहाँ का ये दही पानी, ओ my God, मुझे तो पीना ही होता है यहाँ पे जब भी आती हूँ। आते वक्त आप अगर देखेंगे तो एक देसिया रेस्टोरेंट है यहाँ पे, बहुत लोग यहाँ पे रुकते हैं, काफ़ी देसी जैसा माहौल है। खाना पीना भी यहाँ का बहुत ही ऑथेंटिक और बहुत ही मतलब प्राइस के हिसाब से बहुत ही अच्छा था। तो ज़रूर आएँ और यहाँ पे ट्राई कीजिए। और ये एक I mean hotel with lodges type के भी हैं। लॉज मतलब क्या, छोटे-छोटे प्यारे प्यारे कॉटेजेस हैं ये। आप देखिए अंदर जाते हैं तो कुछ इस तरह का इन-, इसका एनवायरनमेंट है। बहुत ही अच्छे से इन्होंने डेकोरेट करके रखा है।
ଓ କଟେଜ ମାନେ ଇନ ରହିଥିଲ ତମେ?
अब आगे चलते हैं।
ଇନ ରହିଥିଲ କହୁଛ ତ?
ମୁଇଁ କାଁ ବୋଲଛି ସେ ତୋତେ?
ମତେ ଲାଗଲା ଖାଇ ଯାଇଛ ଇନ କହିଲ।
ଇନୁ ରହିଛୁ ବୋଇଲେ ପରେ ସେ ତୋତେ ଯେନ୍ ଦେଖଉଥିଲି ହେଟା ଇଏ ହେ ଘର ମାନେ ଏକା ଏଟା କଟେଜ ମାନେ ଯେ।
ଓହୋ, ଏତେ ଭିତରେ ଆସିକି ରହିଥିଲ?
ହଁ।
ହଏ ରେ।
ଏଟା ଇନକ୍ଲୁଡେଡ ଥିଲା ସବୁ।
ओके, ये पहुंच जाते हैं हम यहाँ के cottages and 3000 including of food and bonfire everything है।
ହଁ। ନାଇଁ, ମୁଇଁ ତମକୁ କହିଲି ନାଇଁ ନା ବ୍ରେକଫାଷ୍ଟ ଇଏଟା ଖାଇବ ରହିଛ ବୋଲି ମୁଁ ଜାଣିଛେ।
तो ज़रूर आप यहाँ पे स्टे कर कीजिए और यहाँ से होके आप हर तरफ घूमने जा सकते हैं। आई मीन koraput अगर आता आप आते हैं तो यहाँ रहकर आप हर तरफ का वाइब एंजॉय कर सकते हैं।
ଘରେ ଯାଇବ ଇନ ଦେଖେଇଥିଲ ତ।
सो, मेरा फ्रेंड यहाँ पे आया हुआ था अ, अ, जुलाई के टाइम में। तो काफ़ी एथनिक सा वाला व्यू है जो हम नॉर्मल गाँव में देखते हैं।
ହଏ।
तो अंदर बहुत अच्छे से सजाया हो गया है, सजाया हुआ है। ये देखिए रूम सब भी अगर आप चेक, चेक कर सकते हैं गूगल मैप में देसिया रेस्टोरेंट बोल के, तो उनके जो कॉटेजेस हैं वो भी आपको शो कर देंगे।
ଏଇ ଭିତରେ ଭିତରେ ଆସୁଛ
देखिए कितना प्यारा सा लग रहा है यहाँ का जगह है ना माहौल, ऐसे घर कहाँ देखने को मिल रहे हैं आजकल। तो बस इसी चीज़ों को तो हम इंजॉय करने आते हैं। तो ये हमारा आ गया लंच टाइम एंड हमने सादा वेज मील मंगवाया था।
ଖାଲି।
तो बस आने ही वाला है कुछ ही देर में। गाइज़ ये देखिए हमारा मील, और ये खा के हम फिर निकल चलते हैं क्योंकि शाम को हमारा ट्रेन होता है। I hope guys मेरा ब्लॉग आपको अच्छा लगा होगा।